बच्चों, क्या आपने कभी सोचा है कि आपके आसपास जो बहुत सारी सुविधाएँ हैं जिनका आप उपयोग कर रहे हैं, वो हमको कैसे मिलती हैं? हम परिवहन के रूप में देखते हैं कि हमको बहुत अच्छी सड़कें मिलती हैं, बहुत सारे सरकारी स्वास्थ्य केंद्र, अस्पताल हमको मिलते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में हम देखते हैं कि अब बहुत अच्छे सार्वजनिक स्कूल बना दिए गए हैं। तो ये सारी सुविधाएँ हमको कौन देता है और क्यों देता है? इन सारी सुविधाओं के पीछे सरकार का सहयोग होता है। सरकार इन सुविधाओं को जनता को यानी अपने राज्य को, अपने देश के लोगों को प्रदान करना अपना कर्तव्य समझती है। तो आइए देखें कि एक सरकार के अपने राज्य के, अपने देश के प्रति कौन-कौन से कर्तव्य होते हैं, या हम इसको इस तरह भी कह सकते हैं कि आधुनिक समाज में सरकार की क्या भूमिका है। सबसे पहले तो हम देखें कि सरकार की भूमिका बाहरी खतरों से देश की सुरक्षा करने की बनती है। आप देखते होंगे कि लगातार हमको न्यूज़ चैनलों में ये समाचार सुनने को मिलता है कि सीमा से लगे जो देश हैं उन देशों ने हमारे देश पर आक्रमण किया, या थोड़ा सा वो अपनी ज़मीन से आगे बढ़ गए, या वहाँ पर हमारे जो जवान तैनात हैं उनको किसी प्रकार की वो हानि पहुँचा रहे हैं। तो इस तरह की कोई भी घटना ना हो, ये जो देश की सीमा से लगे हुए अन्य पड़ोसी देश हैं, इनसे हमारे देश को सुरक्षा प्रदान करना सरकार का एक महत्वपूर्ण कर्तव्य होता है। इसमें सरकार अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसी तरह हम देखते हैं कि आंतरिक कानून व्यवस्था को बनाए रखना भी सरकार का एक महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व होता है। देश में होने वाली छोटी-मोटी घटनाओं के लिए कहीं ना कहीं सरकार को ही उत्तरदायी ठहरा दिया जाता है। जब भी कुछ लोग कानून तोड़ते हैं, हिंसा पर उतारू हो जाते हैं, अनैतिक कार्य करते हैं, आए दिन आप देखते होंगे टीवी में, न्यूज़ चैनल्स में कि किस प्रकार लोग छोटी-छोटी सी बातों को लेकर बहुत बड़ी हिंसा का एक रूप दे देते हैं उसे, और सार्वजनिक जो संपत्तियां होती हैं, लोगों की जो अपनी निजी संपत्तियां होती हैं, किस प्रकार उनकी, उनको क्षति पहुंचाते हैं, किस प्रकार वो दुर्घटना का शिकार हो जाती हैं। तो देश के अंदर कानून व्यवस्था बनी रहे, इसका भी पूरा पूरा ध्यान रखना सरकार का कर्तव्य होता है।
इसी तरह एक महत्वपूर्ण कर्तव्य होता है सार्वजनिक सुविधाएँ उपलब्ध कराना, जिसके अंतर्गत जैसे हमने अभी देखा, हमने बात की कि हम देखते हैं सार्वजनिक विद्यालय हैं, बहुत सारे सरकारी स्कूल हैं, हाँ, उनकी सुविधा सरकार मुहैया कराती है ताकि सभी लोगों तक, देश के सभी लोगों तक अच्छी से अच्छी शिक्षा व्यवस्था पहुँच सके। अगर हम अपने राज्य के बारे में बात करें तो आप देखते होंगे कि किस प्रकार हमारे राज्य में स्वामी आत्मानंद विद्यालय के नाम से जो उत्कृष्ट विद्यालय बनाए जा रहे हैं, उनके भवन से लेकर शिक्षण की पूरी प्रणाली तक उत्कृष्ट है और यही कारण है कि अब हम शिक्षा में पहले की अपेक्षा बेहतर परिणाम प्राप्त कर पा रहे हैं। तो शिक्षा और सबको शिक्षित करना सरकार ने कहीं ना कहीं अपना उत्तरदायित्व तो समझा और इसमें अपनी अहम भूमिका निभाई। इसी तरह हम स्वास्थ्य के क्षेत्र में देखते हैं कि बहुत बड़े-बड़े सार्वजनिक अस्पताल आज हमारे पास है, जहां हम अपने बहुत महँगे ट्रीटमेंट बहुत कम दामों में करवा सकते हैं। और वैसे ही हम देखते हैं कि परिवहन के क्षेत्र में, उत्पादन के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में, सभी क्षेत्र में सरकार ने अपनी एक अहम भूमिका निभाई है और इनके विकास के लिए, इनके विस्तार के लिए काफ़ी प्रयास किए हैं। ऐसे ही हम देखें तो सरकार की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है जो देश के जो लोग हैं, प्रत्येक राज्य के जो लोग हैं, आ, उनके रोजगार की उपलब्धता को सुनिश्चित करना। यानी ये प्रयास करती है सरकार कि देश के सभी लोगों को रोजगार मिल सके ताकि उनकी आय का एक साधन निर्धारित हो सके और प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि हो सके। अगर प्रति व्यक्ति आय बढ़ेगी तो राष्ट्रीय आय भी बढ़ेगी और राष्ट्रीय आय को हम किसी भी देश के विकास का सूचक मानते हैं। तो सरकार यहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति के लिए रोजगार को सुनिश्चित करने का भी प्रयास करती है। ऐसे ही सरकार एक महत्वपूर्ण कार्य के रूप में खाद्य सुरक्षा के लिए भी प्रयास करती है। देश के प्रत्येक व्यक्ति को स्वस्थ रखने के लिए एक अच्छा भोजन मिल पाए, अच्छी क्वालिटी का भोजन, अच्छी क्वालिटी का उनको पानी मिल पाए, उनका स्वास्थ्य सही रहे, बना रहे, इसके लिए सरकार ये प्रयास करती है कि जो भी खाद्य पदार्थ हैं वो देश में सुरक्षित रहें। देश के लोग जिन खाद्य पदार्थों का उपयोग कर रहे हैं वो उनके स्वास्थ्य की दृष्टि से उत्तम हो, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छा हो और उनको साफ़ सुथरा भोजन, साफ़ सुथरा पानी और उनके जीवन की जो आवश्यकताएं हैं वो उनको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छे तरीके से उनको मुहैया करवा पाएँ। बच्चों, आप कुछ ऐसे फूड्स भी खाते होंगे जो डिब्बा बंद होते हैं। ऐसे पैकिंग फूड्स जो होते हैं उनमें आपने एक मार्ग देखा होगा जिसमें लिखा रहता है F S S A I. क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि ये क्यों लिखा हुआ होता है? पहले हम जानें कि वास्तव में ये F S S A I है क्या।
इसका फुल फॉर्म है Food Safety and Standard Authority of India. यानी जैसे कि हमने देखा कि खाद्य सुरक्षा प्रदान करना भी सरकार का एक महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व तो होता है। तो इसी उत्तरदायित्व को पूरा करने के लिए हमारे देश की सरकार जो खाद्य पदार्थ होते हैं, जो डिब्बा बंद खाद्य पदार्थ होते हैं, उनकी गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए, उनकी क्वालिटी को बनाए रखने के लिए कुछ मानक, कुछ स्टैंडर्ड निर्धारित कर देती है। और अगर इस तरह की सील उसमें लगी हुई है F S S A I, यानी ये जो खाद्य पदार्थ है, ये जो उसकी सुरक्षा है, जो उसकी गुणवत्ता है खाद्य पदार्थ की, उसके मानक को पूर्ण करते हैं, ये मान लिया जाता है। तो चलिए, ये तो रही खाद्य सुरक्षा की बात। अब हम देखें कि इतनी सारी फैसिलिटीज़ के बारे में हमने जो बात की कि सरकार इतने सारे उत्तरदायित्वों को निभाती है, हमारे शिक्षा में, स्वास्थ्य में, परिवहन में, रोजगार में, हर जगह सरकार अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो ऐसा क्यों होता है? क्यों सरकार इन सभी क्षेत्र में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है? इसका एक सीधा-सीधा आंसर है क्योंकि प्रत्येक सरकार का सबसे बड़ा उद्देश्य होता है सर्वांगीण विकास, अपने देश का सर्वांगीण विकास करना। और ये विकास हम इनको बांट सकते हैं कुछ अलग-अलग भागों में, जैसे कि देश का आर्थिक विकास करना, सामाजिक विकास करना, राजनैतिक विकास करना, सांस्कृतिक विकास करना, और इस तरह से ऐसे जो भी क्षेत्र हैं जिनसे मिलकर पूरे देश का सर्वांगीण विकास संभव है, उन सभी क्षेत्रों का विकास करना। आर्थिक विकास की अगर हम बात करें तो हमने देखा कि सरकार हमेशा इस बात की कोशिश करती है कि जो हमारे देश के उद्योग हैं, व्यवसाय है, व्यापार है, उनको कहीं ना कहीं चालू रखा जाए, उनकी उन्नति में कहीं ना कहीं सरकार भागीदार बनने का प्रयास करती है। पिछले अध्याय में हमने ऋण के बारे में, साख के बारे में जाना था। वहाँ भी हमने देखा था कि बैंकों का एक महत्वपूर्ण कार्य इन उद्योगों को, इन व्यवसायों को ऋण देना होता है ताकि ये अपना विकास कर सकें, और इनके विकास के साथ-साथ देश के लोगों का भी विकास जुड़ा हुआ रहता है। तो एक आर्थिक विकास के क्षेत्र में भी सरकार एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। और ठीक उसी तरह सामाजिक विकास के लिए, समाज में सुरक्षा बनाए रखने के लिए, आपसी प्रेम भाईचारा बनाए रखने के लिए भी सरकार लगातार कुछ ऐसे कार्य करती है जिससे अपने इन उद्देश्यों को वो प्राप्त कर सके। वैसे ही हम देखते हैं कि राजनैतिक विकास प्रत्येक सरकार के प्रति जनता के मन में विश्वास बना रहे, इसलिए सरकार प्रयास करती है कि वो शिक्षा, स्वास्थ्य से लेकर जो परिवहन है, अन्य व्यवसाय है, उन सभी क्षेत्रों में वो जनता का विकास कर पाए ताकि देश के लोग उस सरकार पर अपना विश्वास बनाए रखें। तो राजनीतिक विकास के लिए भी वो उत्तरदायी होती है। और साथ ही साथ हम सांस्कृतिक विकास देखते हैं, देश की जो संस्कृति है, जो धरोहर है, उसको बचाए रखना, उसको बनाए रखना प्रत्येक सरकार का उत्तरदायित्व होता है। इसीलिए आप समय-समय पर देखते होंगे कि आ, सरकार का ये प्रयास रहता है कि प्रत्येक क्षेत्र में कुछ आ, जो पुरानी हमारी धरोहर है उसको सरकार टूरिस्ट प्लेस के रूप में डेवलप करती है, जिससे प्रत्येक देश की राज्य की सरकार को कुछ आय भी मिल जाती है और लोगों तक उस संस्कृति का प्रसार भी होता है और देश का एक सांस्कृतिक विकास भी संभव हो पाता है। तो ये तो हमने बात की कि क्यों सरकार इन सब चीज़ों में कार्य करती है, क्यों इन विकास के लिए अपना एक उत्तरदायित्व तो इन विकास को समझती है। अब हम क्योंकि बात कर रहे थे बजट की, तो अब हम आ जाएं सरकारी बजट में। आप अपने घर में देखते होंगे कि जब भी हमको कोई नया कार्य करना होता है तो हम उसको तुरंत ही करना शुरू नहीं कर देते। जैसे मान लीजिए आपके परिवार में कोई शादी विवाह है तो उसके लिए हमको कुछ समय चाहिए होता है और फिर हम देखते हैं कि हमारे पास धनराशि कितनी है, पैसा कितना है, और फिर उस पैसे को हम कैसे बहुत अच्छे से खर्च कर सकें कि हमारे सारे काम भी हो जाएं और पैसा कम भी ना पड़े। तो इसके लिए हम पहले से अपना एक बजट तैयार कर लेते हैं, इसके लिए हम अपना बजट बना लेते हैं कि हम किन किन चीज़ों पर, किन किन मदों पर हम कितनी कितनी धनराशि व्यय करेंगे, कितना कितना खर्च हम करेंगे, इसके लिए हम अपना एक बजट बना लेते हैं। ठीक ऐसे ही आप अपने परिवार में देखते होंगे कि आपके माता-पिता की या जो भी आपके गार्जियन हैं, उनकी जो मासिक आय होती है वो यूं ही नहीं खर्च करते, वो भी अपना एक छोटा सा बजट बना लेते हैं कि मुझे अपनी आय का कितना भाग अपने बच्चों की शिक्षा पर व्यय करना है, कितना स्वास्थ्य पर व्यय करना है, कितना भोजन पर व्यय करना है, कितना मनोरंजन पर व्यय करना है और उसमें से कुछ धनराशि को बचा भी लेना है। तो इसका पहले से ही एक बजट तैयार रहता है। या हम ये कहें तो किसी भी कार्य को सुचारू रूप से बिना बाधा के, बिना किसी रुकावट से अगर चलाना है, पूरा करना है, तो बजट बना लेना बहुत ज़रूरी होता है। अब हम आ जाएं सरकारी बजट में, तो आपने देखा कि सरकार के पास कितने सारे उत्तरदायित्व होते हैं और इन उत्तरदायित्व को पूरा करने से पहले वो ये भी सोचती है कि सभी क्षेत्र में वो अपने जो उद्देश्य उसके निर्धारित किए हुए हैं वो पूरे हो सकें। इसके लिए वो अपने देश का, अपने राज्य का, अगर राज्य सरकार है तो वो राज्य के लिए बजट बनाती है और पूरे देश की सरकार पूरे देश के लिए बजट बनाती है।
तो सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये होती है कि जब सरकारी बजट बनाए जाते हैं तो उनमें किन किन बातों का विवरण होता है। सबसे पहले सरकार ये देखती है कि उसको कितना पैसा खर्च करना है, यानी उसके पास राजस्व में कितना पैसा है, और उसके बाद फिर वो बजट बनाना शुरू करती है। इसके बाद ये देखा जाता है कि जिन जिन क्षेत्रों में अलग-अलग विभाग, जैसे अभी हमने जाना कि कितने सारे विभागों पे सरकार पैसा खर्च करती है, फिर ये डिसाइड करती है कि उसके पास जितना पैसा है उसमें कितना कितना प्रतिशत अलग-अलग किन विभागों पर खर्च किया जाएगा। और फिर ये देखा जाता है कि राजस्व की प्राप्ति करनी है तो जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा है कि राजस्व की प्राप्ति हमको कर के माध्यम से या शुल्क के माध्यम से होती है, तो कितना राजस्व प्राप्त किया जाए, कैसे करारोपण किया जाए, किन किन वस्तु किन किन सेवाओं पर कितना कर लगाया जाए, इसका निर्धारण कर लेना भी बहुत जरूरी होता है। और उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण बात ये होती है कि हमने बजट बनाया, लेकिन हमारा जो राजस्व है वो उस बजट से कम आ रहा है, यानी पैसा हमारे पास कम है खर्च करने के लिए और खर्चे हमारे बहुत ज़्यादा हैं। ऐसे कंडीशन में कई बार सरकार को उधार भी लेना पड़ जाता है। तो ये उधार कैसे लिया जाए, किन नियमों के तहत लिया जाए, किन संस्थाओं से लिया जाए, ये सुनिश्चित कर लेना भी सरकारी बजट निर्माण के अंतर्गत ही आता है। अब अगर हम बात करें बजट के तैयारी की और प्रस्तुतिकरण की, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि राज्य सरकार की अगर हम बात करें, राज्य के बजट की हम बात करें, तो वहाँ की जो राज्य सरकार होती है वो ही बजट का निर्माण करती है और बजट को प्रस्तुत करती है। और कहाँ प्रस्तुत करती है? विधानसभा में। हालांकि सरकार के द्वारा बजट का निर्माण और प्रस्तुतिकरण किया जाता है, लेकिन विधानसभा में जब वो बजट प्रस्तुत होता है तो विधानसभा के जो सदस्य होते हैं वो सब आपस में मिलकर ही उस बजट को पारित करते हैं, उसका जो प्रस्ताव होता है उसको स्वीकृत करते हैं। ऐसे ही जब हम केंद्रीय बजट की बात करते हैं, पूरे देश के बजट की हम बात करते हैं, तो देश का जो बजट होता है वो संसद में प्रस्तुत किया जाता है और संसद में ये प्रस्ताव जो संसद के जो सदस्य होते हैं उनके माध्यम से पारित करवाया जाता है, पास करवाया जाता है। तो बजट निर्माण की जो प्रक्रिया होती है ये काफ़ी लंबी होती है और पिछले कुछ अध्यायों में हमने देखा भी कि किस प्रकार बजट निर्माण की प्रक्रिया कितने पहलुओं से होकर गुजरती है।
साथ ही हमने ये भी देखा कि अगर आ, सरकार राजस्व को प्राप्त करने के लिए कर लगाती है तो ये निर्धारित तो कर लेती है सरकार कि किन किन मदों पर कितना कितना कर लगाया जाए और उसके बाद कर के रूप में जो राजस्व की प्राप्ति हुई है उनका खर्च कहाँ कहाँ पर किया जाए। लेकिन ये सिर्फ एक निर्णय होता है, इस निर्णय की स्वीकृति करवाना जरूरी होता है। अगर राज्य सरकार द्वारा ये निर्णय लिया गया है तो विधानसभा में, और अगर केंद्र सरकार द्वारा निर्णय लिया जाता है तो संसद में इसको स्वीकृत करवाना आवश्यक होता है। तो क्या आपने कभी सोचा कि सरकार अपने द्वारा बनाए गए बजट को सीधा प्रस्तुत करके पारित क्यों नहीं कर लेती? क्यों ज़रूरत पड़ती है कि राज्य सरकार द्वारा बनाए गए बजट विधानसभा में प्रस्तुत किए जाएं, सबसे सहमति ली जाए, या केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए बजट को संसद में प्रस्तुत किया जाए और उस पर सहमति ली जाए? इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि जैसे आप सब जानते हैं, भारत एक प्रजातांत्रिक देश है और विधानसभा में जो बहुत से सदस्य होते हैं और संसद में जो होते हैं वो कहीं ना कहीं जनता द्वारा चुने गए जनप्रतिनिधि के रूप में कार्य करते हैं। जनता का एक विश्वास उनसे जुड़ा हुआ रहता है कि सरकार जो भी नियम बनाएगी, जो भी नीतियों का निर्धारण करेगी, वो जनता के हित में होगा। तो क्यों किसी एक व्यक्ति या कुछ लोगों के द्वारा बनाए गए नियम या कानून को पूरे जनता पर लागू किया जाए, बल्कि जनता ऐसा चाहती है कि उनके जो चुने गए जनप्रतिनिधि हैं उनको भी मालूम हो कि जनता के लिए किस तरह से, किस प्रकार से कौन-कौन से नियम बनाए गए हैं। इसका एक महत्वपूर्ण कारण ये भी हो सकता है कि यहाँ पर राजस्व का सही उपयोग हो रहा है या नहीं, ये बात जनता तक पता चले, जो उनको अपने जनप्रतिनिधियों के माध्यम से पता चल सकती है। कर जो लगाए जा रहे हैं, शुल्क जो लगाए जा रहे हैं, वो जनता के हित में है या नहीं, ये बात उनको पता हो, यानी यहाँ करारोपण में पारदर्शिता बनी रहे, ये भी हम कह सकते हैं। वैसे ही एक महत्वपूर्ण कारण ये भी है कि सरकार से जो अपेक्षाएं हैं जनता की, वो उनकी अपेक्षाएं पूरी हो रही हैं या नहीं, इस बात की जानकारी भी उनको प्राप्त हो सके अपने जनप्रतिनिधियों के माध्यम से, और उनकी जो भी अपेक्षाएं हैं सरकार से वो पूरी हो सके। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये पूरी प्रक्रिया अपनाई जाती है कि केवल सरकार द्वारा बजट बना देना, प्रस्तुत कर देना और पारित कर लेना सही नहीं है, बल्कि विधानसभा के सदस्य राज्य सरकार के बजट पर अपना मत रखें और संसद के जो सदस्य हैं वो केंद्र सरकार के द्वारा बनाए गए बजट पर अपना मत रखें, ये भी जरूरी हो जाता है। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात हमको देखने को मिलती है कि बजट जो है वो काफ़ी लंबी प्रक्रिया है। तो जो भी सरकार सत्ता में है उसके द्वारा कोई बजट बना दिया जाए, प्रस्तुत कर दिया जाए और पारित हो जाए, यहाँ तक ही ये प्रक्रिया समाप्त नहीं होती है, बल्कि जो विपक्ष के सदस्य होते हैं वो भी इस पे काफ़ी लंबी चर्चा करते हैं, आलोचना भी करते हैं और कुछ सुझाव भी उसके संबंध में प्रस्तुत करते हैं। तो बजट कोई सामान्य प्रक्रिया नहीं है, क्योंकि ये देश के विकास से सीधा-सीधा संबंध रखती है, इसलिए काफ़ी दिनों तक और काफ़ी लंबे समय तक चलने वाली प्रक्रिया है। एक महत्वपूर्ण बात हम यहाँ पर देखते हैं, क्योंकि जनता के लिए ही ये बजट बनाया जाता है, तो इस बजट में जनता की क्या भागीदारी होती है? वास्तव में सरकार जो नियम बनाती है, जो कार्यक्रम बनाती है, जो योजनाएं बनाती है, अगर उनके लिए पर्याप्त मात्रा में बजट ना हो तो वो एक वादे तक ही रह जाती हैं सीमित, वो पूरी नहीं हो पाती हैं। और यही इन्हीं वादों को जनता सरकार को याद दिलाती है कि आपने ये वादे किए थे, आप अपने बजट में इन चीज़ों को डालेंगे, आप अपनी नीतियों में ये सारे कार्य करेंगे। ये सारी चीज़ें उनको जनता ही याद दिलाती है। तो कहीं ना कहीं जनता भी एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। बजट के बाद हम बात करें बजट के आधार की, यानी बजट किस आधार पर बनाया जाता है। हमने देखा कि सरकार के पास जो राजस्व की प्राप्ति होती है, राजस्व की जो कुल राशि होती है, उसके आधार पर सरकार अपना बजट बनाती है कि कितना पैसा है और किस तरह से उसको खर्च करना है। तो ये राजस्व प्राप्त कहाँ से होता है? राजस्व प्राप्त होता है करों या शुल्क के माध्यम से। सरकार जो टैक्स लगाती है, जो कर लगाती है, वही उसके राजस्व यानी उसकी आय के महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं। करों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम कर को दो भागों में बांट देते हैं, एक प्रत्यक्ष कर यानी डायरेक्ट टैक्स और दूसरा अप्रत्यक्ष कर यानी इनडायरेक्ट टैक्स। बात करें हम प्रत्यक्ष कर यानी डायरेक्ट टैक्स की, तो जैसे कि नाम से ही स्पष्ट हो जाता है, ये वो कर, वो टैक्स है जो किसी व्यक्ति के द्वारा या किसी संस्था के द्वारा डायरेक्ट प्रत्यक्ष तौर पे सरकार को चुकाए जाते हैं, सीधे तौर पर सरकार को चुकाए जाते हैं। जैसे अगर हम एक उदाहरण के माध्यम से इनको समझने का प्रयास करें तो आयकर और निगम कर इसके बहुत अच्छे उदाहरण हैं। आप देखते होंगे कि जो भी आ, सर्विस करने वाले लोग होते हैं उनकी सैलरी से टैक्स जो होता है वो डायरेक्ट डिडक्ट हो जाता है, सीधे तौर पर वो सरकार को टैक्स के रूप में चला जाता है। वैसे ही कुछ कॉरपोरेट, कुछ संस्थाएँ या कारखाना या व्यवसाय भी ऐसे होते हैं जो जितना भी उनका प्रोडक्शन, जितना भी उनको इनकम उनको होती है, उसमें से जो भी उनके व्यय हुए होते हैं उत्पादन संबंधी, उनको घटा देने के बाद जो भी आय प्राप्त होती है उनको, उस पर प्रत्यक्ष रूप से वो सरकार को कर देते हैं। उस प्रतिशत के आधार पर जो सरकार के द्वारा ही निर्धारित किया जाता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें प्रत्यक्ष करों में आयकर की, तो आप देखते होंगे कि आयकर सभी व्यक्ति पर समान रूप से लागू नहीं किया जाता, बल्कि इसका एक स्लैब निर्धारित किया जाता है। एक आय निश्चित की जाती है कि एक वैल्यू निर्धारित कर दी जाती है कि इस मूल्य से, कि इससे ज़्यादा अगर आपकी आय होगी तो आपके ऊपर किस किस स्टेप बाय स्टेप कैसे टैक्स लगाया जाएगा। इसका महत्वपूर्ण कारण ये होता है कि देश में कई आय वर्ग के लोग रहते हैं, तो सब पर एक जैसा ही टैक्स लाद देना कहीं ना कहीं गलत होता है। जिनकी आय ज़्यादा है वो थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा में टैक्स देते हैं और जिनकी आय कम है वो कम मात्रा में टैक्स देते हैं। आइए आयकर से संबंधित एक फॉर्मेट देखें जिससे हमको ये पता चलेगा वर्तमान में हमारे देश में टैक्स स्लैब कैसा है। तो आपने इनकम टैक्स से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त की। इसी तरह कॉरपोरेट सेक्शन में भी हम देखते हैं कि जो भी आय, जो भी उत्पादन होता है, उसमें जो शुद्ध आय प्राप्त होती है अन्य खर्चों को घटाने के बाद, उस पर भी सरकार एक निश्चित मात्रा में कर लगाती है, जो कि इन कॉरपोरेट संस्थाओं के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से डायरेक्ट सरकार को दिया जाता है। अब अगर हम बात करें अप्रत्यक्ष कर यानी इनडायरेक्ट टैक्स की, इनडायरेक्ट यानी नाम से स्पष्ट है कि टैक्स आप देते हैं, लेकिन कई बार आपको पता भी नहीं रहता है कि जिन वस्तुओं को, जिन सामान को आपने खरीदा है, उस पे आपने सामान के मूल्य के साथ साथ, उसकी कीमत के साथ साथ आपने टैक्स भी दिया हुआ है। हम जब भी किसी वस्तु को खरीदते हैं, कोई सामान हम खरीदते हैं, तो आप देखते होंगे उस पे एमआरपी लिखा हुआ होता है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस लिखी हुई होती है, और साथ में ये भी लिखा होता है सभी करों सहित, यानी उसकी जो एमआरपी निर्धारित की गई है उसमें भी टैक्स इंक्लूड है। यानी आप उस सामान के लिए उस व्यापारी को जो पैसा दे रहे हैं वो केवल उस सामान का पैसा नहीं है, बल्कि वो विक्रय कर भी उसमें शामिल है जिसको आप अप्रत्यक्ष रूप से विक्रेता को दे रहे हैं। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि अप्रत्यक्ष रूप से किसी वस्तु या सेवा पर हम जो कर देते हैं वो अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आता है। तो केवल वस्तु ही नहीं, बल्कि हम कई प्रकार के बिल जो भरते हैं, आप होटल में जाते हैं खाना खाने तो आप देखते हैं लास्ट में जीएसटी भी इंक्लूड रहता है उसमें, तो आप वहाँ पर भी इनडायरेक्ट टैक्स देते हैं। आ, हम किसी प्रकार की कोई सेवाएँ लेते हैं, टेलीफोन का हम बिल पे करते हैं, मोबाइल का हम बिल पे करते हैं, तो उसमें भी टैक्स इंक्लूड रहता है। जाने अनजाने में हमको वो टैक्स देना ही होता है, डायरेक्ट ना दे के हम उसको इनडायरेक्ट अप्रत्यक्ष रूप से देते हैं। इसलिए ये सारे कर जो होते हैं वो अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आते हैं। एक उदाहरण से हम समझे कि मान लीजिए आपने दस हजार रुपये की एक टीवी ली और उस पर अठारह सौ रुपये का टैक्स है, विक्रेता को अठारह सौ रुपये का टैक्स देना है, तो वो टैक्स की वैल्यू भी इसमें ऐड कर देगा, यानी उस टीवी का मूल्य हो जाएगा ग्यारह हजार आठ सौ रुपये। तो आपको तो ये लगेगा कि टीवी कितने की है, ग्यारह हजार आठ सौ रुपये की आपने टीवी ली। कई बार आपको ये मालूम भी नहीं होता है कि आपने उस पर अठारह सौ रुपये का टैक्स भी पे किया है। तो ये ऐसे अप्रत्यक्ष कर होते हैं जिनको हमको डायरेक्ट ना पे करके वस्तु या सेवाओं के मूल्य के साथ पे करना होता है। तो इस तरह से आपने देखा कि सरकार अपनी आय को प्राप्त करने के लिए, यानी कि राजस्व की व्यवस्था करने के लिए किस प्रकार प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर लगाती है। प्रत्यक्ष कर के बारे में हमने काफी विस्तार से जाना और साथ ही अप्रत्यक्ष कर के बारे में आपने देखा कि किस प्रकार अलग-अलग मदों पर, अलग-अलग वस्तु और सेवाओं पर, विक्रय पर, क्रय पर अप्रत्यक्ष कर लगाया जाता है। हमने देखा कि अप्रत्यक्ष कर जब लगाया जाता है तो ये सारे कर राज्य सरकार अपने अपने स्तर पर अपने अपने इच्छा से लगाते हैं। उनके परसेंटेज अलग-अलग होते हैं, उनके अपने कुछ अलग-अलग नियम होते हैं और कुल मिलाकर देखा जाए तो अप्रत्यक्ष कर को लागू करने और उनको वसूल करने दोनों में ही काफ़ी खामियां थी और इन खामियों को दूर करने के लिए जीएसटी लाया गया, यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स लाया गया, जिसे हम हिंदी में माल एवं सेवा कर भी कहते हैं। जीएसटी वास्तव में बेचे गए माल और दी गई सेवाओं पर लगाया जाता है। एक महत्वपूर्ण बात ये है कि जीएसटी के लागू होने से पहले, जैसे कि हमने अप्रत्यक्ष कर में देखा कि बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के कर लगाए जाते थे और इन्हीं करों के साथ बहुत सारी ड्यूटीज, एक्साइज ड्यूटी और उसके साथ-साथ बहुत सारे अन्य शुल्क भी लगाए जाते थे। तो इन सभी मदों को मिलाकर, इन सभी टैक्सेस को मिलाकर इस पूरी प्रक्रिया को टैक्स के लागू करने से लेकर वसूली करने की जो प्रक्रिया थी उसको आसान बनाने के लिए जीएसटी लाया गया।
यहाँ पे हमने देखा कि 1 जुलाई 2017 से पहले जब जीएसटी लागू नहीं था तो किस प्रकार टैक्स को लगाने और वसूल करने की प्रक्रिया थी, उसमें क्या खामियाँ थी, क्यों ज़रूरत पड़ी जीएसटी लाने की, इन सब के बारे में हम आगे जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि 1 जुलाई 2017 से देश के सभी राज्यों में और उसके साथ-साथ सभी केंद्र शासित प्रदेशों में जीएसटी लागू कर दिया गया। पहले हम देखते थे कि उत्पादन से लेकर विक्रय तक अलग-अलग स्टेज पर अलग-अलग तरह से कर अलग-अलग राज्यों द्वारा लगाए जाते थे, लेकिन जीएसटी के आने के बाद इसका पूरा जो एकीकरण हुआ, पूरा जो परिवर्तन हुआ, उसको हम कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम देखते हैं कि पहले इस जीएसटी के लागू होने के पहले हर स्टेज पे अलग-अलग टैक्स लगाया जाता था। जैसे हम देखते थे कि जैसे ही कोई माल एक राज्य की सीमा से दूसरे राज्य पर पहुँचता है, यानी उसके बॉर्डर को क्रॉस करता है, तो एक्साइज ड्यूटी लगती थी। फिर हम यहाँ पे देखते थे कि बहुत सारे अलग-अलग सामानों पर बहुत सारे एडिशनल टैक्स लगते थे। चुंगी जिसे हम कहते हैं, इस तरह के कर बार-बार लगाए जाते थे। एक राज्य से दूसरे राज्य में अगर माल भेजा जाता था तो माल के घुसते ही वहाँ पर एंट्री टैक्स लगाया जाता था और इसके बाद कई जगह पर अलग-अलग चुंगी आदि की राशि वहाँ पर दी जाती थी। आ, साथ ही साथ हम देखते थे कि ये जो इतने एक ही वस्तु पर इतने सारे टैक्स का ये जो सिलसिला था, ये यही नहीं थमता था। ये माल जब दूसरे राज्यों में जाकर बिकता था तो फिर से वहाँ पर उस पर सेल टैक्स लगाया जाता था और कहीं-कहीं तो इस, इसी माल पर परचेस टैक्स लगाया जाता था। कई बार ऐसा होता था कि टैक्स के ऊपर टैक्स, यानी एक ही वस्तु पर इतने सारे टैक्स लाद दिए जाते थे। और साथ में ये जो वस्तुएँ हैं, अगर वो विलासिता से संबंधित होती थी तो उनमें लग्जरी टैक्स भी देना पड़ता था। और इन्हीं वस्तुओं को अगर किसी रेस्टोरेंट या होटल में ले जाकर इनकी सप्लाई की जाती थी तो लग्जरी टैक्स देने के बाद फिर से उसी वस्तु पे सर्विस टैक्स चार्ज कर दिया जाता था। तो ये जो टैक्स लगाने की पूरी प्रक्रिया थी, हम ये कह सकते हैं कि इसका एक मकड़ जाल बना हुआ था, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड थी और बार-बार एक ही वस्तु पर टैक्स लगाना, उस वस्तु के मूल्य में वृद्धि हो, होती जाती थी। इन्हीं सब खामियों से बचने के लिए और जो प्रोड्यूसर थे, जो प्रोडक्शन जो कर रहे थे, उनके जो माल की लागत थी उसको कम करने के लिए, कस्टमर के ऊपर जो अतिरिक्त भार आ रहा था उसको कम करने के लिए और इन्हीं सब विसंगतियों को देखते हुए फिर हम जीएसटी लाने की यहाँ पर ज़रूरत पड़ी। अब आइए जानें कि जीएसटी की ज़रूरत वास्तव में क्यों पड़ी।
भारतीय संविधान में टैक्स लगाने संबंधी पहले जो नियम थे, उनमें किसी माल को बनाने यानी मैन्युफैक्चर करने या प्रोडक्शन करने से संबंधित जो टैक्स होते थे, उनको लगाने का अधिकार सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार के पास था। और उन्हीं माल को बेचने पर जो कर लगता था, यानी कि सेल टैक्स लगाने का अधिकार स्टेट गवर्नमेंट को दिया गया था और सभी स्टेट की गवर्नमेंट अपने अपने सुविधा के अनुसार, अपने अपने निर्धारित टैक्स रेट के अनुसार उन वस्तुओं पर टैक्स लगाती थी। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात ये देखने को मिली कि कई बार ऐसा होता था कि एक ही वस्तु पर कई बार टैक्स लगा दिया जाता था, यानी वस्तु यानी वस्तुओं पर टैक्स को पूरी तरीके से लाद लिया जाता था और कहीं ना कहीं ये सारे टैक्स उपभोक्ताओं से ही वसूल किए जाते थे वस्तुओं के बढ़े हुए मूल्य के साथ। एक ये समस्या थी और दूसरी समस्या ये थी क्योंकि अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट अपने हिसाब से अलग-अलग रेट पर टैक्स लगाती थी, तो एक ही वस्तु का मूल्य अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग होता था और इस तरह से एक ही वस्तु के प्रोडक्शन पे भी टैक्स देना होता था और उसी वस्तु के सेल होने पर फिर से टैक्स देना होता था। तो जीएसटी लाकर ये जो बार-बार एक ही वस्तु पर टैक्स लगाने की प्रक्रिया थी उसको एकीकृत कर दिया गया, एक बार ही उस वस्तु से टैक्स ले लिया जाए, इस तरह की के नियम लाए गए। यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात देखने को मिली वो ये थी कि इस जीएसटी को लागू करने के लिए बाकायदा संविधान में बदलाव करना पड़ा। अब पहले जो नियम बनाए गए थे टैक्स लागू करने के, उन सब नियमों को हटाते हुए, अलग करते हुए संविधान संशोधन की प्रक्रिया अपनाई गई और पूरे देश में 1 जुलाई 2017 से जीएसटी को लागू कर दिया गया। आइए अब देखते हैं जीएसटी की कुछ प्रमुख विशेषताएं कौन-कौन सी है। तो जैसे कि हमने जीएसटी के अर्थ को समझा, उससे हम अगर जीएसटी की कुछ विशेषताओं को बाहर निकालें तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें उत्पादन की बजाय उपभोग पर टैक्स लगाया गया। यानी कुल मिलाकर एक बात ये कही जा सकती है कि किसी वस्तु के विक्रय पर जो टैक्स लगाया गया, वास्तव में उसका पेमेंट करेगा उपभोक्ता, लेकिन उसकी वसूली करेगा बेचने वाला। कुल मिलाकर टैक्स अभी भी उपभोक्ता को ही देना है, लेकिन एक ही वस्तु पर बार-बार जो टैक्स लग रहा था, अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत हमने देखा कि बहुत सारे अलग-अलग तरह के जो टैक्स लगाए गए थे उनमें एकीकरण आया, उनको एकीकृत करके टैक्स की वसूली का जो दायित्व था वो विक्रेता को सौंपा गया और कि वो किस तरह से उपभोक्ताओं से टैक्स वसूल करके सरकार को दे।
दूसरी इसकी महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि हमने जैसे कि इसके मीनिंग में देखा कि एक ही वस्तु पर बार-बार टैक्स, यानी टैक्स का भार किसी एक वस्तु पर जो बढ़ रहा था उसको जीएसटी लाने के साथ-साथ हमने खत्म कर दिया। एक महत्वपूर्ण विशेषता के रूप में हम ये भी देख सकते हैं कि जीएसटी के जो पूरी की पूरी प्रक्रिया है वो ऑनलाइन है, यानी यहाँ पर किसी भी जो व्यवसायी है, कारोबारी है, उनको कहीं भी किसी सरकारी दफ्तर कार्यालय के चक्कर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जितनी भी इंफॉर्मेशन जीएसटी से रिलेटेड चाहिए वो ऑनलाइन प्रक्रिया के माध्यम से वो सारी जानकारियों को प्राप्त कर सकते हैं। जीएसटी की एक सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि क्योंकि ये ऑनलाइन है और इसमें ई इनवॉइसिंग जो है, बीजक जो है वो सभी व्यापारियों के लिए अनिवार्य कर दिया गया है, तो यहाँ पर टैक्स अपवंचन या कर चोरी जैसे कोई स्थिति निर्मित होने की कोई संभावना नहीं बनती। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अलग-अलग राज्य की सरकारें जो टैक्स दरों पर अब तक मनमानी करती थी, अपने-अपने हिसाब से टैक्स लगाते थे, जिससे किसी भी माल का जो मूल्य था वो अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग था, इन सारे परेशानियों से जीएसटी के आने के बाद छुटकारा मिला है।
आइए जीएसटी की इस पूरी प्रक्रिया को एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए एक बिस्किट निर्माता अपने कच्चे माल को खुले में यानी कि बिना किसी ब्रांड के खरीदता है। बिस्किट बनाने के लिए वो गेहूं का आटा, चीनी जैसे सामग्री खरीदता है जिस पर कोई टैक्स नहीं लिया जाता। अब मान लीजिए कि वह 450 रुपए के बिस्किट तैयार करता है जिसमें उसकी सारी लागत इस आंकड़े में शामिल है, जैसे कच्चा माल, श्रमिक की मजदूरी, कार्यालय और कारखाने का किराया आदि। अगर वो 50 रुपए अपने लाभ का अंश जोड़ता है तो बिस्किट का विक्रय मूल्य 500 रुपए हो जाएगा। और ये बिस्किट अगर वो एक व्यापारी को बेचता है और बिक्री के समय बिस्किट निर्माता को निर्धारित कर की दर पर जीएसटी का भुगतान करना पड़ता है। यदि जीएसटी की दर 18% है तो बिस्किट निर्माता को नब्बे रुपए यानी कि 500 रुपए का 18% भुगतान कर के रूप में बिस्किट खरीदने वाले व्यापारी से लेना होगा। ये टैक्स व्यापारी से बिस्किट निर्माता द्वारा एकत्र करने के बाद सरकार को जमा किया जाएगा। यानी व्यापारी अगर बिल बनाएगा तो वो बिल कुछ इस प्रकार होगा। बिस्किट का मूल्य पाँच सौ रुपए प्लस जीएसटी नब्बे रुपए, कुल राशि पाँच सौ नब्बे रुपए। ये व्यापारी सामान का भंडारण करता है, एक दुकान का रखरखाव करता है, काम करने के लिए कर्मचारी रखता है। वो इन बिस्किट को एक खुदरा दुकानदार को सात सौ रुपए में बेचता है। इस रकम में उसकी सभी लागत और लाभ भी शामिल है।
सात सौ रुपए को उसका अंतिम मूल्य मान लिया जाता है। 18 प्रतिशत जीएसटी की दर पर उसे एक सौ छब्बीस रुपए जीएसटी यानी 700 का 18 प्रतिशत जीएसटी के रूप में भुगतान करना चाहिए। अब यदि व्यापारी ने बिस्किट निर्माता से बिस्किट खरीदते समय नब्बे रुपए जीएसटी के रूप में चुकाए हैं तो इसलिए कर के रूप में पहले से भुगतान किए गए नब्बे रुपए को इस एक सौ छब्बीस रुपए में से कम कर दिया जाएगा और बाकी का भुगतान यानी कि 126 माइनस नब्बे यानी छत्तीस रुपए का भुगतान व्यापारी को करना होगा। उसको भुगतान में से नब्बे रुपए का श्रेय मिलेगा जो उसने खरीदते समय निर्माता को भुगतान किया था। इसे हम इनपुट टैक्स क्रेडिट भी कह सकते हैं। और इस कंडीशन में व्यापारी का बिल कुछ इस प्रकार होगा। बिस्किट का मूल्य सात सौ रुपए, जीएसटी छत्तीस रुपए, कुल राशि सात सौ छत्तीस रुपए। या इस पे हम एक दूसरे तरीके से भी विचार कर सकते हैं कि व्यापारी के लिए बिक्री मूल्य सात सौ रुपए है और खरीदे गए इनपुट का कुल मूल्य पाँच सौ रुपए है, यानी संवर्धित मूल्य दो सौ रुपए होगा। संवर्धित मूल्य वस्तु और सेवाओं की बिक्री यानी आउटपुट के लिए मूल्य और खरीदे गए ठोस इनपुट के मूल्य के बीच का अंतर है, जिसे कि हमने देखा 700 माइनस पाँच तो दो सौ रुपए की राशि पर वह 18 प्रतिशत की दर से छत्तीस रुपए ही कर देता है। यह वही राशि है जो व्यापारी के बिल में है। संवर्धित मूल्य यानी दो सौ रुपए पर व्यापारी द्वारा कर का भुगतान किया जाता है, जबकि कुल मूल्य सात सौ रुपए पर नहीं। उत्पादन में उपयोग किए गए ठोस इनपुट जिन पर पहले से ही कर लगाया गया है, उन पर फिर से कर नहीं लगाया गया। और जरूरी बात तो ये है कि इनपुट पर कर का भुगतान किया गया है, इसलिए व्यापारी को प्रमाण के रूप में बिस्किट निर्माता का बिल भी रखना होगा। यहाँ जो महत्वपूर्ण चीजें हमको देखने को मिली वो है कि किसी भी सामान पर संवर्धित कर प्रणाली के तहत भुगतान किया जाने वाला टैक्स कम होता है, क्योंकि इनपुट पर दोबारा टैक्स नहीं देना पड़ता। जीएसटी के तहत कीमत में टैक्स कम होने की उम्मीद भी बनी रहती है। दूसरा, हम ये भी देखते हैं कि जीएसटी में बिलों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि एक सबूत प्रदान करता है कि खरीदार ने इनपुट पर जीएसटी का भुगतान किया है या नहीं। जैसे कि हमने देखा कि हमने व्यापारी वाला जो उदाहरण देखा था, जब तक वह अपनी खरीदी का सबूत प्रस्तुत नहीं करता तो उसे सरकार को कर के भुगतान के रूप में छत्तीस रुपए की जगह एक सौ छब्बीस रुपए देना होगा।
तीसरा हम यहाँ पे देखते हैं कि हालाँकि कर निर्माता या व्यापारी द्वारा कर लगाया जाता है, लेकिन लास्ट में उसको उपभोक्ता ही कर की राशि को भुगतान करता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि उपभोक्ता कीमत में छिपे कर के बारे में अक्सर अनजान ही होता है, क्योंकि यह उपभोक्ता से अप्रत्यक्ष कर के रूप में एकत्र किया जाता है। निर्माता और व्यापारी टैक्स एकत्रित करते हैं और सरकार के पास इस टैक्स की राशि को जमा कर देते हैं।
तो आपने देखा कि किस तरह अप्रत्यक्ष कर में जो खामियां थी उनको दूर करते हुए जीएसटी लागू कर दिया गया और जीएसटी का लाभ आम जनता को, सरकार को और कारोबारियों को किस तरह से मिल रहा है ये भी हमने जाना। लेकिन कहीं ना कहीं हमेशा ये ज़रूरत महसूस की जाती रही कि कर की जो प्रणाली है वो न्याय संगत होनी चाहिए। और कब ये न्याय संगत कहलाएगी? तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि जनता की जो मांग है, जो उनकी सोच है, इस पे डिपेंड करता है कि किस कर प्रणाली को हम न्याय संगत मान लें। जनता ये सोचती है कि जो लोग कम कमाते हैं, जिनकी आय कम है, उन पे कम कर लगाया जाए। और एक आय वर्ग समाज का ऐसा होता है जिनके पास आवश्यकता से अधिक धन संपत्ति है, या हम कहें कि उनकी आय बहुत ज़्यादा है, तो उनके ऊपर ज़्यादा कर लगाया जाए। और कहीं ना कहीं इस तरह से कर प्रणाली के अंतर्गत जो कर की दरें तय की जाती है, जो टैक्स स्लैब जो तैयार किया जाता है, वो इसी न्याय संगतता पर ही आधारित होता है। हम देखते हैं कि हम अपने जीवन में तीन तरह की वस्तुओं का उपयोग करते हैं। कुछ वस्तुएँ ऐसी होती हैं जिनको हम अनिवार्य आवश्यकताओं की श्रेणी में रखते हैं, जैसे रोटी, कपड़ा और मकान, जीवन रक्षक दवाइयाँ। और आप ये भी देखते होंगे कि ये जो चीज़ें होती हैं जो जीवन की सुरक्षा के लिए, लाभप्रद जीवन प्राप्त करने के लिए, उन पर जो टैक्स रेट होता है वो काफ़ी कम होता है। आरामदायक वस्तुओं पर उससे कुछ अधिक होता है और जो लग्जरियस वस्तुएं होती है, विलासिता की जो वस्तुएं होती है, उन पर टैक्स रेट कुछ अधिक होता है। तो कहीं ना कहीं सरकार के द्वारा भी लगातार ये प्रयास किया जाता है कि कर प्रणाली में न्याय संगतता बनी रहे। दूसरा हम बात करते हैं कर अपवंचन या कर चोरी की। तो जैसे कि हमने देखा कि कहीं ना कहीं जीएसटी लाने के पीछे एक बहुत महत्वपूर्ण कारण ये भी था कि कर की चोरी को रोका जाए। हमने पढ़ा अंडरग्राउंड प्रोडक्शन के बारे में, यानी कि बहुत सारे उत्पादन, बहुत सारी बिक्री ऐसी होती थी जिसके बारे में जो उत्पादक वर्ग है, जो व्यापारी है, वो जानकारी ही नहीं देते थे। और जब उन उत्पादन या विक्रय की जानकारी सरकार को नहीं हो पाती थी तो उस पर टैक्स यानी कि कर भी प्राप्त नहीं हो पाता था।
दूसरी बहुत सी ऐसी सेवाएँ हैं जिनके लिए आप देखते होंगे कि कई बार आपको बिल नहीं दिए जाते, क्योंकि अगर आपको बिल दिया जाएगा तो वो सेवाएँ या वो बिक्री या उत्पादन रिकॉर्डेड हो जाएगा, वो रिकॉर्ड में आ जाएगा और उस पर सरकार को टैक्स देना ही पड़ेगा। तो कई ऐसे तरीके होते हैं जिनको अपनाकर ये जो व्यापारी कारोबारी होते हैं वो कर अपवंचन या कर चोरी करते हैं। लेकिन जीएसटी के आने के बाद जब से कर की जो पूरी की पूरी प्रक्रिया है वो ऑनलाइन हो गई, तो इस ऑनलाइन प्रक्रिया से कर अपवंचन या कर चोरी की ये जो समस्या होती थी सरकार को, उसको काफ़ी हद तक कम किया जा चुका है। लेकिन देश के नागरिक होने के नाते हम सबका ये कर्तव्य बनता है कि हम कर अपवंचन को रोकें और खुद भी हम जो भी हमारे हिस्से का कर है उसको हमको भुगतान करना ही चाहिए। क्योंकि हमने देखा कि सरकार के राजस्व प्राप्ति का जो सबसे बड़ा स्रोत होता है, सबसे बड़ा जो सोर्स होता है वो होता है कर। और हम क्योंकि हमेशा ये अपेक्षा करते हैं कि सरकार हमारे लिए सभी क्षेत्रों में, चाहे वो शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो या परिवहन, सभी क्षेत्रों में अच्छी सुविधा मुहैया करवाए, लेकिन ऐसा तभी संभव हो पाएगा जब उसे राजस्व की अच्छी प्राप्ति होगी। और राजस्व की प्राप्ति सरकार को तभी अच्छे से हो पाएगी जब हम कर अपवंचन या कर चोरी को रोकें। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर कर और व्यय की अगर हम अंतर्राष्ट्रीय तुलना करें तो हम देखते हैं कि भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्योंकि कर की राशि सरकार बहुत कम वसूल कर पाती है, जैसे कि हमने देखा कि कर अपवंचन या कर चोरी की समस्या बनी रहती है, तो ऐसी कंडीशन में क्योंकि कर की राशि कम वसूल हो पा रही है, इसलिए कर के आधार पर जो राजस्व जो प्राप्त होता है उसकी राशि कम होती है, और अगर राजस्व कम होता है तो सरकार के द्वारा किए जाने वाले वार्षिक व्यय भी बहुत कम हो जाते हैं। तो आइए एक तालिका के माध्यम से हम जानें कि सरकार अपने प्राप्त राजस्व को किस किस तरह से किन किन मदों पर व्यय करती है।
कर संग्रहण और कुल खर्च जीडीपी के प्रतिशत में। चीन में कुल संग्रहण 19.4, कुल खर्च 29.7 और मानव पूंजी पर खर्च 7.2। भारत कुल कर संग्रहण 16.6, कुल खर्च 26.6, मानव पूंजी पर खर्च 5.1। ब्राजील कुल कर संग्रहण 35.6, कुल खर्च 40.2, मानव पूंजी पर खर्च 11। कोरिया कुल कर संग्रहण पर खर्च 24.3, कुल खर्च 20, मानव पूंजी पर खर्च 8.4। वियतनाम कुल कर संग्रहण 22.2, कुल खर्च 28, मानव पूंजी पर खर्च 8.8। दक्षिण अफ्रीका कुल कर संग्रहण 28.8, कुल खर्च 32, मानव पूंजी पर खर्च 10.7। तुर्की कुल कर संग्रहण 29.3, कुल खर्च 37.3, मानव पूंजी पर खर्च 7.2। रूस कुल कर संग्रहण 23, कुल खर्च 38.7, मानव पूंजी पर खर्च 7.2। ब्रिटेन कुल कर संग्रहण 32.9, कुल खर्च 41.4, मानव पूंजी पर खर्च 13.4। अमेरिका कुल कर संग्रहण 25.4, कुल खर्च 35.7, मानव पूंजी पर खर्च 13.3।
इस पूरे अध्याय में आपने देखा कि सरकारी बजट क्या है और बजट बनाने के पूर्व कौन-कौन सी तैयारियां की जाती है, क्यों बजट बनाया जाता है और इस पूरे बजट की प्रक्रिया में कर का क्या रोल होता है।